तो यार इतने दिनों से न्यूज़ में चल रहा था कि यार Russia Ukraine में हमला कर देगा कर देगा कर देगा, तो आखिरकार हमला कर दिया, लेकिन क्यों किया यार, चलिए पता करने की कोशिश करते हैं। अब यार किसी भी देश को देख लो, उसकी अलग अलग पॉलिटिकल पार्टीज़ होती है जो कि अलग अलग आइडियोलॉजी के साथ चलती है। जैसे कि कोई कम्युनिस्ट होता है, कोई एक्सट्रीमिस्ट होता है, कोई लेफ्ट विंग का होता है, कोई राइट विंग का होता है। इसी तरह से Ukraine में भी अलग अलग पार्टीज आई जो कि अलग अलग आइडियोलॉजी के साथ काम करती थी। इसी के साथ अगर हम व्लादिमीर जेलेंस्की की प्रेजेंट सरकार को देखें तो वो pro western, pro NATO, pro European Union और एंटी रशियन कल्चर कहलाती है। तो पहली बात तो यहीं से साबित हो जाती है कि यार दोनों देशों की पार्टीज़ में अनबन तो बनी ही रहती होगी। इसी के साथ साथ अगर समय में थोड़ा पीछे जाया जाए तो जब यहाँ पर communist party of Soviet Union हुआ करती थी, तब उन्होंने क्रीमिया, जो कि पहले Ukraine का ही पार्ट हुआ करता था, उसमें Russia को ट्रेड करने के लिए एक फ्री हैंड दिया हुआ था, जिस वजह से लास्ट में Russia ने 2014 में उसमें कब्जा कर लिया, जो कि उन्होंने अभी तक वापस भी नहीं लौटाया है, क्योंकि वहाँ पे उसने एक प्लेब्लिसाइट कराया है जिसमें 95% लोगों ने यह वोट किया कि यार उन्हें Russia के साथ ही रहना है, क्योंकि वो एक रशियन स्पीकिंग एरिया है। सो इसी तरह से अगर हम ईस्टर्न Ukraine को देखें तो वहाँ पर भी रशियन स्पीकिंग मेजोरिटी देखने को मिल जाती है। और अगर हम और पास जाके देखें तो दोनबास एरिया यानी कि दोनेट्स और लुहांस्क में आपको रेबेलियन भी देखने को मिल जाएगा, जिनको कहा जाता है कि ऑपरेशन करने के लिए सारी मदद Russia द्वारा ही दी जाती है। अब दोनबास को लेकर Ukraine का कहना है कि यार कंप्लीट सीज फायर हो, नॉर्मलसी आए तो ही हम यूक्रेनियन लॉ के तहत दोनबास एरिया को ऑटोनोमस रीजन बनाएंगे और इलेक्शन करवाएंगे। लेकिन Russia का कहना है कि नहीं, पहले ऑटोनॉमी दीजिए, उसके बाद इलेक्शन, उसके बाद हम सीज फायर की कोई बात करेंगे। तो यहाँ पर यूक्रेनियन को ये डर है कि यार कहीं हम इनको ऑटोनॉमी दे दे, इलेक्शन करवा लें, तो कहीं बाद में फिर से प्लेब्लिसाइट करके ये Russia की तरफ ही चले जाएगा और इनका ठन ठन गोपाल हो जाएगा। तो यही सब चीज़ें थी जिसकी वजह से यार Ukraine बार बार NATO और यूरोपियन यूनियन के पास जा रहा था मदद मांगने के लिए, और NATO और यूरोपियन यूनियन भी उसको चढ़ाए जा रहे थे, चढ़ाए जा रहे थे कि जा भाई तू लड़, तेरे को हम बचा लेंगे, टेंशन मत ले, कोई नहीं है वो। और अब दूसरा दिन हो गया है युद्ध का, लेकिन मदद के लिए कोई नहीं आया है। Ukraine यहाँ पे भगवान ही मदद कर सकता है अब Ukraine की। बाकी टॉपिक तो SARAL था ना, तो सब्सक्राइब कर दो।